हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं Satish Kumar आप सभी को HAPPY LIFE ACADEMY में स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ठीक है। और ये एक स्टोरी है आपका, जैसा कि देख रहे होंगे हेडिंग में, the Lion and the Rabbit, ठीक है। बहुत ही आपका आसान सा है और ये इंग्लिश को सीखने के लिए बहुत ही अच्छा है, ठीक है। आप मतलब कहानी के माध्यम से आसानी से आप इंग्लिश को सीख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें हम डिस्कस करेंगे और जो वर्ड मीनिंग आपको नहीं आता है उसको आप नोट करते चलेंगे, या आप इसका अगर पीडीएफ चाहते हैं तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको ये अवेलेबल है, वहाँ से मिल जाएगा, ठीक है ना। और इस रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के बाद कुछ क्वेश्चन आंसर है, आप उसका भी आंसर करने की कोशिश करेंगे। चलिए आइए ध्यान दीजिएगा। तो अब हम लोग शुरू करते हैं कहानी को। तो ये है अ क्रूएल Lion. अब देखिए क्रूएल मीन्स क्या होता है, निर्दयी। क्रूएल मीन्स निर्दयी। A cruel lion, lion means जानते ही हैं सिंह। A cruel lion lived in the forest. अच्छा ये लिव्ड जो है वह क्या है, वर्ब का सेकेंड फॉर्म है। इसका मतलब हुआ कि ये आपका पास्ट टेंस की बात हो गई, नहीं। और पास्ट टेंस में कौन सा पास्ट होगा, सिंपल पास्ट की बात हो गई, ठीक है। क्योंकि आपको पता है कि सिंपल पास्ट का जो स्ट्रक्चर होता है उसमें सब्जेक्ट होता है और वर्ब का सेकेंड फॉर्म आता है, ठीक है। तो यहाँ से आप ये बोल सकते हैं कि अ क्रूएल Lion, एक निर्दयी जो शेर है, सिंह जो है, वह in the lived in the forest, वह जंगल में रहता था। एवरी डे, प्रत्येक दिन, he killed and ate a lot of animals, वह प्रत्येक दिन वह आपका बहुत सारे जानवर को, अ लॉट ऑफ मीन्स होता है बहुत सारा, तो अ लॉट ऑफ एनिमल्स, वो बहुत सारे जानवरों को मारता और खाता था। तो द अदर एनिमल्स, जो अन्य जानवर थे, वर अफ्रेड। अफ्रेड मीन्स होता है डरा हुआ, भयभीत, ठीक है ना। अफ्रेड मीन्स क्या होता है, डरा हुआ, भयभीत। तो were afraid of the lion, वह आपका क्या है, जो अन्य जो जानवर थे वह शेर से आपका डरे हुए रहते थे। अब देखिए एक चीज़ क्या है कि पैसेज को पढ़ने से क्या फ़ायदा आपको मिलेगा, जैसा कि देखिए अफ्रेड के साथ जैसा कि है कि अगर प्रीपोजिशन की बात आए तो हमेशा ऑफ आता है, ठीक है ना, अफ्रेड ऑफ, तो ये याद रखना है। तो the lion would kill them all, नहीं मतलब अन्य जो जानवर हैं वह आपका भयभीत रहते थे कि Lion जो है उन सभी को क्या कर देगा, मार देगा, ठीक है।
अब देखिए यहाँ से पूरी कहानी अगर इस पैराग्राफ को देखा जाए तो क्या हुआ कि एक जो निर्दयी आपका शेर था, एक निर्दयी शेर जंगल में रहता था जो प्रत्येक दिन आपका बहुत सारे जानवरों को मारता और खा जाता था। तो अन्य जो जानवर थे इस कारण से आपका डरे हुए थे, भयभीत रहते थे, क्योंकि आपका Lion जो है उसको ऐसा लगता था कि शेर उन सभी को मार देगा। ठीक है, बात समझ में आया होगा यहाँ तक। आगे देखिएगा, नेक्स्ट आगे है the animals told the lion. तो जो अन्य एनिमल्स थे जो डरे हुए थे वो आपका Lion से जाके कहते हैं। टोल्ड क्या है तो आप जानते हैं टेल, टेल का आपका सेकंड फॉर्म क्या होता है, टोल्ड होता है, और थर्ड फॉर्म भी टोल्ड रहता है। ठीक है ना। तो टेल मीन्स आपका है बताना, कहना नहीं। अब देखिए से मीन्स भी आता है, तो दोनों में अंतर क्या रहेगा कि अगर से के बाद ऑब्जेक्ट आता है, ठीक है ना, तो इसके पहले टू लगा रहेगा, लेकिन टेल के बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आता है, इसके बाद अगर टू लगाते हैं तो ये क्या है, गलत है। अर्थात जैसे the animals told to the lion बोलना क्या है, गलत है। हाँ, तो क्या बोल सकते थे, the animals said to the lion, ये बोलना सही है। ठीक है, तो आप याद रखेंगे कि टेल के बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आते हैं और से टू, से के साथ आपका ऑब्जेक्ट के पहले क्या लगाया जाता है, टू। इसके पीछे का कारण क्या है तो आपको हम बताते हैं। देखिए जो टेल है, ठीक है ना, ये है आपका ट्रांजिटिव वर्ब, ठीक है, और जो से है ये है आपका इनट्रांजिटिव वर्ब। अब क्या होता है कि ट्रांजिटिव वर्ब जो है वो अपने बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लेता है। ट्रांजिटिव वर्ब कहने का मतलब वो वर्ब होते हैं जो अपने बाद ऑब्जेक्ट लेते हैं, इसलिए इसके साथ कोई प्रीपोजिशन नहीं लगता है। और इंट्रांजिटिव वर्ब कहने का मतलब वो हुआ कि जिसके बाद ऑब्जेक्ट नहीं आते हैं, ठीक है ना, ऑब्जेक्ट नहीं आते हैं, इसलिए अगर ऑब्जेक्ट लगाना है इसके साथ तो आपको इसके पहले क्या लगाना पड़ेगा, टू। बात समझ में आया? चलिए आगे देखिएगा, यहाँ पे क्या है, the animals told to the lion, animal ने Lion से कहा, अन्य जो जानवर थे उसने शेर से कहा कि let's make a deal, कि हम लोग एक क्या करते हैं, डील करते हैं। डील करने का मतलब यहाँ है कि एक समझौता करते हैं, ठीक है ना। Let's make a deal, हम लोग एक डील करते हैं, एक समझौता करते हैं। If you, हाँ ये डील कब कैसे करेंगे, तो वो कहता है कि if you, if क्या है मतलब यदि, कंडीशन को शो करता है। If you promise, promise means वादा करना। If you promise to eat only one animal each day, कि अगर तुम वादा करते हो कि प्रत्येक दिन सिर्फ एक ही एनिमल्स को खाओगे तो हम तुमसे एक क्या करते हैं, डील करते हैं। और क्या करते हैं, then one of us, तो हम लोग में से एक जो है will come to you every day, कि तुम्हारे पास आ जाएँगे, ठीक है ना। Then तो You don't have to hunt, hunt मतलब शिकार करना। तो इस कारण से अब क्या होगा कि अब उसको कह रहा है शेर को कि then you don't have to hunt and kill us, तो आपको हमें शिकार और मारने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा। देखिए कितना अच्छा ऑफर दिया गया। Lion को अन्य जानवरों जो है वो मिल करके कहा कि यदि तुम वादा करते हो तो हम लोग में से एक जानवर डेली तुम्हारे पास आ जाएगा, नहीं, और इस कारण से अब तुमको शिकार करने के लिए और हमें मारने की आवश्यकता नहीं होगा। आसानी से हम लोग हम लोग में से एक एक डेली एक चला जाएगा और उसी को तुम क्या करना, खा लेना, ठीक है ना। आगे देखिएगा, the plan sounded well. अब देखिए साउंड मतलब होता है आवाज़, लेकिन यहाँ देख रहे हैं कि ये साउंड जो है वो वर्ब के रूप में इस्तेमाल हुआ, और जब साउंड वर्ब के रूप में होता है तो वर्ब के रूप में साउंड का अर्थ होता है प्रतीत होना। क्या होता है? प्रतीत होना, ठीक है ना। प्रतीत होना मतलब मालूम हो, मालूम पड़ना, ठीक है ना, यानी सीम के रूप में या अपीयर के सेंस में इस्तेमाल कर सकते हैं आप। तो यहाँ जैसा कि आपका बोल रहा है कि the plan यानी ये जो योजना है, साउंडेड वेल, वेल मतलब अच्छा। अच्छा, अब देखिए ये पैसेज के पढ़ने से क्या फ़ायदा होता है कि आप यही जो वेल है इसी वेल का अर्थ निकलता है कुआँ भी, समझ में आ रहा है ना। इसी वेल का अर्थ क्या निकलता है, कुआँ भी, और इसी वेल का अर्थ निकलता है अच्छा भी, ठीक है ना। तो यहाँ पे अब पैसेज बताएगा कि वहाँ पे क्या अर्थ निकलेगा। अब यहाँ पे जैसे योजना है तो वह आपका कुआँ थोड़ी के दिखाई पड़ेगा, वह योजना जो है अच्छा प्रतीत हुआ, नहीं। The plan sounded well thought out to the lion, नहीं, Lion ने जब सोच विचार किया तो उसे क्या लगा कि प्लान अच्छा है। सो ही एग्रीड, एग्री मतलब समझौ, सम, अ, सहमत हो जाना, तो इसलिए वह क्या हो गया, सहमत हो गया। बट ही आल्सो सेड, लेकिन वह फिर कहा कि if you don't come every day, यदि तुम प्रत्येक दिन नहीं आते हो तो I promise, मैं वादा करता हूँ, to kill all of you the next day, कि अगले दिन मैं सभी को क्या कर दूंगा, मार दूंगा। देखिए अब शेर है तो शेर का तो एटीट्यूड रखेगा ही ना, तो ये कहता है कि हम ये तो वादा करते हैं कि अगर तुम लोग में से कोई एक आ जाते हो डेली तो, तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर तुम लोग में से प्रत्येक दिन कोई एक नहीं आता है तो हम अगले दिन सभी को क्या कर देंगे, मार देंगे, ठीक है ना। तो ये आपका Lion ने कहा। अब देखिए आगे क्या होता है। आगे अब ये है कि ईच डे आफ्टर that, यानी उस दिन के बाद से, ठीक है ना, प्रत्येक दिन one animal went to the lion, कि एक जो जानवर है वो Lion के पास जाता था, सो that ताकि, सो that means ताकि, the lion could eat it, ताकि Lion उसे क्या कर सके, खा सके।
Then all the other animals, तब आपका क्या है कि अन्य जो सभी जानवर थे वर सेफ, सेफ मतलब सुरक्षित, और इस कारण से अन्य जो जानवर थे वो सुरक्षित रहते थे, ठीक है ना। फाइनली, अंततः, फाइनली मीन्स अंततः, it was the rabbit's turn, किसकी बारी आ गई? खरगोश की, यानी खरहे का। रैबिट मतलब खरगोश, और देखिए टर्न मतलब मुड़ना होता है, और टर्न मीन्स बारी भी बोलते हैं कि अब ये किसकी बारी आ गई? रैबिट की। To go to the lion, कहाँ जाने का? Lion के पास जाने का, ठीक है। आशा करते हैं समझ में आ रही होगी। नेक्स्ट देखिएगा, the rabbit went very slowly, वो बहुत धीरे धीरे गया that day. So the lion was angry, angry मतलब क्रोधित, इसलिए आपका जो शेर था वो क्या हो गया? क्रोधित हो गया। When the rabbit finally arrived, arrive मतलब पहुंचना, तो जब आपका रैबिट जो है वो अंततः पहुंचा तो कहता है the lion angrily asked the rabbit, angrily मतलब क्रोधपूर्वक, Lion ने क्रोध से आपका रैबिट से पूछा, आस्क मतलब पूछना, पूछा, क्या पूछा? वाई आर यू लेट, तुम क्यों देर हो, ठीक है ना, तुम क्यों देर हो, क्यों तुम देर से आए। अब देखिए आगे नेक्स्ट आपका क्या है कि I was hiding, hide मतलब होता है छुपाना, ठीक है ना। तो कह रहा है कि I was hiding from another lion in the forest, कि मैं आपका जंगल में दूसरे Lion से छिप रहा था, ठीक है ना। That Lion said, वह Lion ने मुझे कहा कि he was the king, कि वह राजा था। सो I was afraid, इसलिए मैं क्या कर गया, डर गया। ये कौन कहा? रैबिट ने कहा। The lion told the rabbit, अब Lion ने फिर रैबिट से कहा कि I am the only king here, कि मैं यहाँ पे मात्र मैं ही एक राजा हूँ। तो take me to that other lion, तो मुझे उस दूसरे Lion के पास क्या करो, ले चलो। And I will kill him, कि और उसे मैं क्या कर दूंगा, मार दूंगा। The rabbit replied, मतलब जवाब देना, तो रैबिट ने जवाब दिया, I will be happy to show you where he lives, कह रहा है कि मुझे खुशी होगी आपको ये दिखा करके कि वह कहाँ रहता है, ठीक है ना। देखिए आगे कहानी देखिए क्या करता है आगे। आगे फिर चलते हैं तो आपका आता है कि the rabbit led the lion. Led क्या है? एल ई ए डी, नहीं, इस लीड का सेकेंड फॉर्म लेड है। लेड मतलब, लीड मतलब होता है नेतृत्व करना। तो वही आपका रैबिट ने Lion का नेतृत्व करते हुए उसको ले करके गया। टू कहाँ? टू एन ओल्ड वेल, कहाँ पे ले गया? एक पुरानी कुआं पे। अब यहाँ पे वेल का अर्थ क्या निकल गया? कुआं। समझ में आ रहा है ना बात? तो पैसेज का यही एक खूबी होती है कि इससे आप वर्ड मीनिंग का रियल यूज समझ पाएंगे। यहाँ देखिए वेल का मतलब क्या है, कुआं। तो रैबिट ने उसे आपका Lion को कहाँ ले गया, एक कुएं के, पुराने कुएं के पास ले गया। In the middle of the forest, middle मतलब मध्य, यानी जंगल के बिल्कुल मध्य में। The well was very deep, कहता कुआं बहुत गहरा था। With water at the bottom, और उसके तल पे, वाटर मतलब बॉटम मतलब तल, और कुएं के तल में आपका पानी भी था। The rabbit told the lion, rabbit ने Lion से कहा, लुक इन देयर, उसमें देखो। The lion lives at the bottom, कि जो Lion है वह उसके बॉटम में रहता था, ठीक है ना। कौन सा Lion की बात हो रही है, जो आपका कि जिसको आपका खरगोश ने कहा था कि एक दूसरा जो Lion है वो आपका हमको बोला कि हम तुमको मार देंगे, ठीक है ना, इसलिए हमको देर हो गया उसे छिपने के कारण। तो यहाँ आप देखिए आगे क्या कहता है, when the lion looked in the well, कहता है जब ये Lion जो है वेल में, कुआं में देखा, देखा, he could see his own face, तो वह क्या देखा, वह अपना ही चेहरा देखा, इन the water, किस में, पानी में। तो ही थॉट that, वह सोचा कि वाज the other Lion, लेकिन वह क्या सोच लिया कि वो आपका दूसरा Lion था, ठीक है ना। एक्चुअली में इसको क्या दिखाई दिया, एक्चुअली में तो इसको तो अपना प्रतिबिंब ही दिखाई दिया, लेकिन इसको क्या लगा कि वह कोई दूसरा Lion है। और विदाउट वेटिंग अनदर मोमेंट, और बिना किसी एक क्षण सोचे हुए, मोमेंट मतलब क्या होता है, क्षण, बिना एक क्षण इंतजार किए, the lion jumped into the well, lion जो है वो कुएं में क्या कर गया, कूद गया। To attack the other lion, किस लिए, Lion को, Lion पर अटैक करने के लिए, अटैक मीन्स आक्रमण करना। ही नेवर केम आउट, और फिर उसके बाद से वो कभी नहीं आया, ठीक है। तो all of the other animals, तो अन्य जो सभी जानवर थे, in the forest were very pleased, बहुत क्या हो गए, खुश हो गए, with the rabbit's clever trick, इसके किसके कारण, तो रैबिट की ये जो चतुराई भरा तरीका था, ट्रिक था, इससे आपका सभी जंगल के अन्य जानवर सुरक्षित भी हो गए और बहुत क्या हो गए, खुश हो गए, ठीक है। आशा करते हैं कहानी समझ में आया होगा, ठीक है ना। और देखिए ये स्टोरी बहुत ही इजी था और ये इंग्लिश को सीखने के लिए बहुत ही आपका मतलब एक बोल सकते हैं आप कि इसी ची-, ऐसी ऐसी छोटे-छोटे और इंटरेस्टिंग कहानी से ही क्या करना चाहिए, शुरू करना चाहिए, ताकि आपको इंटरेस्ट भी रहेगा और जब आपको चीज़ें समझ में आएगा तो आपको लगेगा कि इंग्लिश भी कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। अब देखिए यहाँ पे है कि आंसर द क्वेश्चंस, ठीक है ना, आंसर द क्वेश्चंस। तो इसमें आपका एक चीज़ ध्यान दीजिए कि अब यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन दिए हुए हैं, ठीक है ना, अब what is this story about, अब मेरा काम था कि हमने तो पैसेज पढ़ा दिया पूरा, अब ये सारे क्वेश्चन का आंसर जो है वो आप क्या करेंगे, बताएंगे कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है ना।
और इसको कमेंट बॉक्स में या आप इसका आंसर जानने के लिए फिर आप, आप टेलीग्राम चैनल को क्या कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे इसका आंसर हम क्या करेंगे, दे देंगे और वहाँ से आप आंसर को मिला लेंगे, ठीक है, वहाँ से आप आंसर को मिला लेंगे। ये देखिए तीसरा क्वेश्चन आपका है, ठीक है। फिर से क्वेश्चन को दिखा देते हैं, थोड़ा सा इधर प्रॉब्लम हो गया था। ये देखिएगा यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन जैसे आपका है, पहला क्वेश्चन देखिए आपका, what is this story about, how, option A है कि how a clever rabbit tricked a cruel lion, second है how rabbits learn to hide from lion, C है how a rabbit pleased an angry lion, और डी है how to be safe when you hunt in the forest. अब इसका आंसर क्या होगा ये आप कमेंट बॉक्स में करेंगे, ठीक है, और आंसर आप अपना टेलीग्राम चैनल पे मिलाएंगे। ओके, टेलीग्राम चैनल का लिंक आपका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप उससे ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। देखिए दूसरा आपका है, दूसरा क्वेश्चन कि what did all the animals say to the lion, नहीं सभी जो आपका एनिमल था वह Lion से क्या कहा है, ठीक है, ऑप्शन दिख रहा है आपको। और उसके बाद तीसरा क्वेश्चन आपका है कि why did the rabbit take the lion to the well in the middle of the forest. अब ऑप्शन देख रहे हैं आपका ए बी सी और डी है, ठीक है ना। चार नंबर देखिए, which of the following is true at the end of the story, नहीं इसका आपका स्टोरी में आपका मतलब जो कहानी था उस कहानी का लास्ट में आपका क्या था, ठीक है। आइए देखिए नेक्स्ट यहाँ पे आपका करा the lion finally dies to dies. और पांचवा क्वेश्चन है कि what did the lion see when it looked in the well, और इसका आंसर आपको राइट करके देना है, इसमें आपको खुद क्या करना है, लिखना है, ठीक है ना। और इसके बाद हम लोग नेक्स्ट यूनिट टू को शुरू करेंगे, ठीक है। और इस चीज़ का पीडीएफ आपका भेजा हुआ है टेलीग्राम चैनल पे, आप वहाँ से इसको ज्वाइन करके क्या करेंगे, डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो नेक्स्ट हम लोग यूनिट टू को शुरू करेंगे। और इंग्लिश सुधारने का ये एक बेस्ट तरीका है, बहुत ही बेसिक और सभी आपका बिल्कुल मतलब जो डेली लाइफ में इस्तेमाल होने वाले वर्ड हैं वो सभी आपका इसमें दिया हुआ है, ठीक है। ओके, तो आज हम लोग यहीं तक रखते हैं, नेक्स्ट फिर हम लोग अगले वीडियो में अगले लेसन को देखेंगे। Okay, thank you.